हेलो एवरीवन, स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube channel ITI foundation classes में। तो गाइस, जैसे कि आप सभी को पता है, ITI से रिलेटेड सभी यूज़फुल अपडेट्स रेगुलर इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से मैं आप सभी तक पहुंचाता रहता हूं। तो साथियों, यदि आप लोग फर्स्ट टाइम हमारे इस यूट्यूब चैनल पे हैं तो इसे सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को जरूर प्रेस करें ताकि ITI से रिलेटेड सभी यूज़फुल अपडेट्स, चाहे वो एग्जाम से रिलेटेड हो, रिजल्ट से रिलेटेड हो, अप्रेंटिसशिप से रिलेटेड हो या फिर गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड हो, रेगुलर आप सभी तक पहुंचते रहें। तो साथियों, स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आज के इस वीडियो में गाइस मैं डिस्कस करूंगा TTI technical training institute Hindustan aeronautics limited यानी कि HAL के अंतर्गत अप्रेंटिसशिप जॉब के बारे में। यहाँ पे स्क्रीन पे आप लोग देख पा रहे होंगे, बिल्कुल लेटेस्ट और न्यू नोटिफिकेशन ये जारी हुआ है 4 सितंबर 2024 को। नोटिफिकेशन जो है यहाँ पे है for the engagement of trade apprentices for the year 2024 to 2025, मतलब 2024-25 बैच के लिए जो है यहाँ पे ये अप्रेंटिसशिप ओपन हुई है। स्क्रीन पे आप लोग देख पा रहे हो, technical training institute Hindustan aeronautics limited Bengaluru complex invites the application from eligible and interested candidates for the apprenticeship training in fitter. तो यहाँ पे देखिए कौन कौन सी ट्रेड्स है जो यहाँ पे एलिजिबल है, जो इस अप्रेंटिसशिप जॉब के लिए Apply कर सकते हैं। तो फर्स्ट है फीटर, उसके बाद में turner, machinist, electrician, welder, COPA, computer operator, programming assistant, COPA trade है, कारपेंटर है, फाउंड्रीमैन ट्रेड है, सीट मेटल वर्कर है, टूल एंड डाई मेकर है, इसके बाद में सीएनसी प्रोग्रामर कम ऑपरेटर ये ट्रेड है। तो इन सभी ट्रेड से जो ITI पास आउट कैंडिडेट्स है वो यहाँ पे इस अप्रेंटिसशिप जॉब के लिए Apply कर सकते हैं। आगे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है trades for the batch commencing from October 2024, यानी कि अक्टूबर 2024 से ये अपकमिंग बैच यहाँ पे अप्रेंटिसशिप वालों के लिए स्टार्ट हो रहा है। इस बैच के लिए आवेदन यहाँ पे अभी स्टार्ट हो चुके हैं। आगे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कौन-कौन से कैंडिडेट्स Apply कर सकते हैं। गाइज यहाँ पे मैं आप सभी को बताना चाहूँगा केवल कर्नाटका स्टेट के Apply कर सकते हैं, बट अन्य जितने भी स्टेट्स हैं संपूर्ण भारत के, आप किसी भी स्टेट के स्टूडेंट हो, आप लोग इस यूट्यूब चैनल से जुड़े रहिए ताकि ISRO, डीआरडीओ, आईओसीएल, इसके अलावा रेलवे, जितने भी अप्रेंटिसशिप जॉब्स है उन सभी से रिलेटेड रेगुलर यूजफुल अपडेट्स आप सभी तक पहुंचती रहे। फिलहाल यहाँ पे देखिए candidates who have passed craftsman training, मतलब ITI जो पास आउट है from recognised ITIs of Karnataka state only need to apply. यहाँ पे कर्नाटका जो स्टेट है, कर्नाटक राज्य है, वहाँ के किसी ITI कॉलेज से जो पास आउट कैंडिडेट्स हैं वो यहाँ पे Apply कर सकते हैं। आगे देखिए guys, eligible candidates must Apply as per the format enclosed. यहाँ पे फॉर्मेट दिया हुआ है किस तरीके से आप लोगों को Apply करना है। The marks obtained in the S S L C यानी कि 10th क्लास में आपके जो मार्क्स हैं और ITI में जो मार्क्स हैं मस्ट बी मेंशन क्लियरली। जो मार्क्स है वो बिल्कुल क्लियरली आप लोगों को मेंशन करना पड़ेगा। Candidate seeking reservation under S T S C, O B C, P W D, armed forces quota should clearly mention the same in the application. The application must accompany with the following enclosures. हाँ, जो एप्लीकेशन आप लोग यहाँ पे, अ, फॉर्म भरोगे, जो फॉर्म फिल करके आप यहाँ पे भेजोगे, देखिए ऑफलाइन जो है यहाँ पे आप लोगों को फॉर्म फिल, फिल करना पड़ेगा। उसमें आप लोगों को क्या-क्या चीज़ें डालनी है, तो उसमें copy of S S L C marks card, मतलब 10th का जो आपका मार्क्स स्कोर कार्ड है वो आप लोगों को यहाँ पे भेजना पड़ेगा, ठीक है। Copy of I T I marksheet, I T I marksheet जो है वो सेल्फ अटेस्टेड होनी चाहिए, इंटरनेट डाउनलोड रिजल्ट शीट। अच्छा, अ-, अगर आपके पास में copy of I T I marksheet, I T I marksheet की कॉपी है तो वो भेज दो, या फिर अगर आपने इंटरनेट से डाउनलोड की है तो वो भी आप भेज सकते हो, बस सेल्फ अटेस्टेड मतलब उसके ऊपर सिग्नेचर करके आप लोगों को आंसर शीट यहाँ पे भेजना है। Copy of N T C, national trade certificate, मतलब ITI का जो सर्टिफिकेट है वो आप लोगों को भेजना है। कॉपी ऑफ कास्ट सर्टिफिकेट, आपका जो जाति प्रमाण पत्र है वो आप लोगों को भेजना है। पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट है तो वो भेजना है। आर्म्ड पर्सनल सर्टिफिकेट है अगर तो वो भी आपको भेजना है, ठीक है। Copy of Aadhaar card and PAN card, PAN card और आधार कार्ड का जो फोटो कॉपी है वो आप लोगों को भेजना है। Copy of N C V T M S portal registration, registration form जो है आप लोगों को ITI रजिस्ट्रेशन फॉर्म, उसका कॉपी आप लोगों को भेजना है। Application must be submitted through the district employment exchange. हाँ, एप्लीकेशन मस्ट बी सबमिटेड किस तरीके से जमा कराना होगा, through the district employment exchanges. Karnataka में जो जितने भी डिस्ट्रिक्ट एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजेस है, where the application has registered और द टेक्निकल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट हिंदुस्तान। हाँ, या फिर क्या करना है आपको डायरेक्टली यहाँ पे देखिए एक फॉर्म मैं अभी बताने वाला हूँ, उस फॉर्म को फिल करके आप लोगों को यहाँ पे भेजना है। The technical training institute Hindustan aeronautics limited, Surjan Das road, Vimanapura post, Bengaluru, by post. By post आप लोगों को इस एड्रेस पे, जो यहाँ पे ये एड्रेस गिवन है, इस एड्रेस पे आप लोगों को बाई पोस्ट आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो सेंड करना है। समझ रहे हो, सिंपल सा प्रोसेस है, बाई पोस्ट आप लोगों को जो है भेजना है। The format of the application is enclosed here, यहाँ पे लिखा है the format of application is enclosed here. जो फॉर्मेट है ना आवेदन का वो यहाँ पे एनक्लोज्ड है, मतलब ये अभी यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ। Also is available in all the district employment exchange. इसके अलावा डिस्ट्रिक्ट एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजेस है जितने भी कर्नाटका के अंतर्गत, उन सभी जगह ये जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसका फॉर्मेट अवेलेबल है, ठीक है। इनकम्प्लीट एप्लीकेशंस, अगर इनकम्प्लीट एप्लीकेशन है तो वो तो रिजेक्ट हो जाएगी, अरे तो सिंपल सी चीज़ है, ठीक है। इसके बाद में candidates who have Undergo apprenticeship training और undergoing apprenticeship training having work experience of one year or more are not eligible. अच्छा, पहले से कोई अप्रेंटिसशिप कर रहा है या फिर एक साल से ज़्यादा का किसी के पास में एक्सपीरियंस है तो वो यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकती। मतलब आप समझ सकते हो बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट्स जो हैं वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, जिनका रिजल्ट 2024 में डिक्लेयर हुआ है वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। या फिर जैसे मान लो दिसंबर या फिर जुलाई अगस्त लास्ट ईयर जो जिनका रिजल्ट आया है वो भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, बट एक साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस नहीं होना चाहिए, ठीक है। एक साल के अंदर अंदर अगर आप लोगों का ITI का रिजल्ट आया है तो आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। बस शर्त कंडीशन ये है कि और कहीं दूसरी जगह आप लोग अप्रेंटिसशिप ना कर रहे हो, ठीक है। स्टाइपेंड जो है वो आप सभी को पता है, अप्रेंटिसशिप जब करते हैं तो कुछ ना कुछ जो है आप लोगों को स्टाइपेंड के रूप में भी मिलता है। तो यहाँ पे सात हज़ार से सात हज़ार सात सौ तक का पर मंथ जो है स्टाइपेंड मिलेगा, ठीक है। इसके बाद में देखिए मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ जो है वो है कि यहाँ पे गिवन है लास्ट डेट जो है एप्लीकेशन की वो है दस अक्टूबर। और इसके बाद में देखिए यहाँ पे जो मेरिट लिस्ट आप लोगों की जारी होगी, merit reservation will be applied as per the apprenticeship act, the list of the selected candidates जो है वो इस वेबसाइट के ऊपर डिक्लेयर कर दिया जाएगा, ठीक है। वेबसाइट कौन सी है, W W W dot H L India dot com slash career, ठीक है। इस वेबसाइट के ऊपर जो है 30 अक्टूबर से पहले पहले आप लोगों की मेरिट लिस्ट जारी हो जाएगी। एप्लीकेशन आवेदन करने के लास्ट डेट है 10 अक्टूबर, ठीक है, याद रखिएगा 10 अक्टूबर तक जो है आप लोगों के पास में लगभग एक महीने का समय भी, एक महीने के अंदर अंदर जो है आप लोगों को ये ऑफलाइन आवेदन करना है, ठीक है। और 30 अक्टूबर तक जो है आप लोगों का मेरिट लिस्ट डिक्लेयर हो जाएगा। आगे देखिए गाइस यहाँ पे ये फॉर्मेट है पूरा का पूरा, जिसके अंतर्गत जो है आप लोगों को फिल करके अभी जो ऑलरेडी मैंने आप लोगों को एड्रेस बताया वहाँ पे बाई पोस्ट करना है, ठीक है। तो ये फॉर्मेट है, इसमें आप लोगों को सबसे पहले तो आप सभी को पता ही है यार, अप्रेंटिसशिप करने के लिए आप लोगों के पास में अप्रेंटिसशिप रजिस्ट्रेशन नंबर होना चाहिए। तो नेप्स जो है आप लोगों का national apprenticeship promotion promotion scheme का जो ऑनलाइन पोर्टल है उसके ऊपर सबसे पहले आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, उसका रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे डालना पड़ेगा, ठीक है। नेम ऑफ द कैंडिडेट यहाँ लिखना पड़ेगा, फादर्स नेम है, डेट ऑफ बर्थ है, सेक्स आपका मेल है फीमेल है वो लिखना पड़ेगा, एजुकेशन जो है वो आप लोगों की लिखनी पड़ेगी, मार्क्स से related trade in I T I I T I में कौन सा ट्रेड है उसके मार्क्स वगैरह आप लोगों को डालना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे टेंथ का है, यहाँ पे ITI का आप लोगों को डालना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद में देखो कास्ट जो है वो कैपिटल लेटर्स में लिखना है, कैटेगरी आप लोगों को लिखनी है, ठीक है। कास्ट यहाँ पे लिख दिए और कैटेगरी कौन सी आप लोगों की वो लिखनी है, ठीक है। सर्टिफिकेट एनक्लोज जो है उस पर आप जो भी सर्टिफिकेट लगा रहे हो तो यस आप लगा रहे हो तो यस पे आप क्लिक करोगे, अदरवाइज नहीं लगा रहे तो आप नो पे क्लिक करोगे, ठीक है।
पोस्टल एड्रेस जो है इन कैपिटल, पोस्टल एड्रेस जो है pin code is essential. Postal address अभी मैंने आप लोगों को बताया, जो पोस्टल एड्रेस यहाँ पे गिवन है HAL जो कर्नाटका का है वहाँ का आप लोगों को पोस्टल एड्रेस लिखना है। लैंडलाइन नंबर आप लोगों के यहाँ पे खुद के लिखने हैं, ठीक है। इस तरीके से आप लोगों को ये फॉर्मेट फिल करके signature of the candidate last में यहाँ पे सिग्नेचर जो है वो लिखकर आप लोगों को भेजना है, ठीक है। प्लेस डेट ये आप लोगों को लिखना है। ये सिंपल सा प्रोसेस है इससे अप्रेंटिसशिप जॉब के लिए aavedan karne का, ठीक है। इसको फिल करके आप लोगों को भेजना है। तो गाइज फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ITI से रिलेटेड सभी यूज़फुल अपडेट्स के लिए आप लोग जुड़े रहिए हमारे साथ। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।